Hello riders welcome to my channel ये वीडियो उस कंफर्ट राइड के लिए है जो हम Royal Enfield में हमेशा फील करते हैं, जो हमें Royal Enfield में चाहिए। अभी हम लोग नागार्जुना सागर गए थे हैदराबाद से, जो 170 किलोमीटर्स है बाइक पे बाइक फुल्ली लोडेड थी 160 केजी के अप्रॉक्स उसके ऊपर वेट था। एक जगह जब मैं पार्किंग कर रहा था तो मुझे disbalance होने का प्रॉब्लम हुआ, जिसकी वजह से मुझे बहुत ज़्यादा स्प्रेन हो गया था मेरे दोनों हिप्स के पास में स्प्रेन हो गया था और मैं I was not able to stand for thirty minutes मैं लिटरली लेट गया था क्योंकि गाड़ी का वेट 200 केजी है। 200 के जी वेट उसके बाद आपके राइडर्स और आपके सामान लगेज का वेट बच्चे बैठे हुए थे, बच्चे उतरने में इतना कंफर्टेबली नहीं उतर पा रहे थे, इसलिए वो लोग disbalance हो रहे थे, जिस वजह से बाइक भी disbalance हो रही थी and I was not able to control somehow I controlled and we did not fall इसलिए सब सेफ़ हैं। और लेकिन मेरे पूरे स्प्रेन पड़ने की वजह से थर्टी मिनट्स तक मैं I was not able to do anything I was taking rest for thirty minutes just for you know parking करने के लिए, लोगों को, बच्चों को उतारने के लिए, सामान हटाने के लिए, गाड़ी पार्क करने के बाद I was taking a rest of thirty minutes literally तो ऐसी प्रॉब्लम आपको Royal Enfield में ना आए, उसके लिए एक सजेशन है। अगर आप ये लोग, आप ट्राई करना चाहें तो ट्राई कर सकते हैं। जब भी आप बाइक बाइक को पार्क करें, भले आपकी बाइक में आप अकेले बैठे हो, आप लगेज के साथ हो या आप राइडर्स के साथ हो, पिलियन सीट पे कोई भी बैठा हो, किसी को भी बैठा करके आप ड्राइव कर रहे हो, जब भी गाड़ी आप पार्क करें तो मेक श्योर आप साइड स्टैंड नीचे कर लें। साइड स्टैंड नीचे करने से क्या होगा, अगर आपकी गाड़ी disbalance भी होती है तब भी आपको एक सपोर्ट मिलेगा साइड स्टैंड का, जिसके बाद वापस से आप अपने बैलेंस कर सकते हैं और आप गाड़ी को मैनेज कर सकते हैं। अगर आप साइड स्टैंड नहीं लगाएँगे और अगर गाड़ी गिर गई 200 किलो की गाड़ी अगर आपके पैर पे गिरेगी तो ऑब्वियसली आपके पैर की हड्डी टूटनी ही टूटनी है। और Royal Enfield से जितने भी लोग गिरते हैं मैक्सिमम उन लोगों को यही डैमेज होता है। देखिए, मैं पेट्रोल मीटर के बारे में बात कर रहा था, इसकी डंडियाँ दो दो, चार से वापस तीन पे आ गई ऑटोमेटिक। इसके पेट्रोल गेज के ऊपर भी आप भरोसा ना करें, आप अपने एजम्पशन से चलें, अपने किलोमीटर के हिसाब से मैनेज करके चले। चालीस का एवरेज आराम से दे देती है ये बाइक, तो चालीस के हिसाब से आप अपने पेट्रोल का, आपकी सिटी में जो भी पेट्रोल रेट है उसके हिसाब से आप इसमें फिलिंग करा करके इसको यूज़ करें। आगे और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे एनफील्ड के बारे में, बने रहिए चैनल के साथ। Thank you.